वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर दीजिए। नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे मैलानी से शाहगढ़ के बीच जो रेल विद्युतीकरण का कार्य चल रहा है और अब वहां पर तार लगाने का काम पेंडिंग है पैकेज तीन में इज्जत नगर मंडल में, तो वहां पर एसएसपी कहां पर बन रहा है उसको हम देखेंगे कितना बन चुका है, क्योंकि बांकेगंज के बाद जो अगला एसएसपी आएगा वो सेहरामऊ स्टेशन के पास आएगा पैकेज तीन में। तो ये वीडियो भेजा है उस्मान खान भाई ने। उस्मान भाई, वीडियो भेजने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए एक छोटी सी अपडेट, एक छोटा सा व्यू सेहरामऊ स्टेशन और सेहरामऊ स्टेशन के पास बन रहे एसएसपी का। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आएगा। ये सेहरामऊ स्टेशन है। शुरुआत वीडियो की हम यहीं से कर रहे हैं और एक मुहिम चलाने की ज़रूरत है, क्योंकि मैलानी से आगे जैसा हम जानते हैं पैकेज तीन में शाहगढ़ तक सीआरएस के बाद भी अभी रेलगाड़ियों का जो संचालन है वो शुरू नहीं हो पाया है। टिकट घर सामने आप देख सकते हैं, सन्नाटा पूरे स्टेशन पर पसरा हुआ है और एक मुहिम चलाने की ज़रूरत है। हम लोग कू के माध्यम से, कू एक ऐप है, उसके माध्यम से हम लोग मुहिम चला रहे हैं। निरंतर रेल मंत्री जी को इस बाबत लिख रहे हैं और जितना भी हो सकता है आसपास के लोगों से आप लोग भी जो स्थानीय लोग हैं विशेषकर दबाव बनाने की कोशिश करें, जिससे फिर मैलानी से आगे कम से कम एक जोड़ी रेलगाड़ी रेलवे आपको दे और यहाँ भी जो स्थानीय लोग हैं उनको एक सस्ता और आरामदायक सफ़र करने का मौका मिले। जैसा आप देख सकते हैं पैकेज तीन में हमारा रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य होना है। ये कार्य भी केपीटीएल करेगी और बांकेगंज मैलानी के बीच तार तेज़ी से लग रहा है एनओसी मिलने के बाद, और बांकेगंज के एसएसपी के बाद अगला एसएसपी जो बनाया जाएगा जिसका निर्माण हुआ है वो यहीं सेहरामऊ के पास, सेहरामऊ स्टेशन के पास ही बनाया गया है। तो यहाँ पर सिर्फ तार लगना बाकी है, बाकी जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर होता है मास्ट वगैरह, ड्रॉप आर्म्स, ब्रैकेट्स, देखिए यहाँ पर लगभग तैयारी पूरी कर ली गई है। और मुझे लगता है जब मैलानी में पावर आ जाएगी, पच्चीस हज़ार वोल्ट का करंट बांकेगंज जुड़ने के बाद मैलानी के तारों में आ जाएगा जंक्शन तक, तो उसके बाद फिर वहाँ से आगे मुझे लगता है सेहरामऊ होते हुए कुरैया तक तो कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए वायरिंग में, क्योंकि आगे फिर कहीं पर कुछ फॉरेस्ट का पैच है। ये वो एसएसपी है जिसकी पहली झलक हम आपको दिखा रहे हैं TRAINS AND TRAVEL पर। एसएसपी की बिल्डिंग छोटी सी आप देख सकते हैं, पूरी तरह से तैयार है। साइड में जो रूम होता है और जो उसका स्ट्रक्चर है पूरा देखिए एसएसपी का यहाँ पर।
फेंसिंग लग गई है। यहाँ पर देखिए साइन बोर्ड भी लग गया है। Sehramau एसएसपी बिल्डिंग पेंट हो गई है, फेंसिंग पूरी पेंट हो गई, जाली सारी तैयारी यहाँ पर पूरी कर ली गई है। एसएसपी बिल्कुल ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं रेडी है यहाँ पर। और जब वायरिंग होगी तो उसके बाद ये एनर्जाइज हो जाएगा। और मुझे लगता है मैलानी जुड़ने के बाद पैकेज तीन की जो वायरिंग है आगे, वो सेहरामऊ तक तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यहाँ से आगे थोड़ा कुरैया की दिशा में, क्योंकि पावर आपको मिल जाएगी, मैलानी से करंट आ जाएगा। और उसके बाद जब ये एसएसपी चालू हो जाएगा तो इससे फिर आगे दूधिया खुर्द की साइड तक करंट चली जाएगी, पावर मिल जाएगी। तो ये एक छोटी सी झलक थी एसएसपी की, जो कि ऑलमोस्ट कंप्लीट हमको दिखाई दे रहा है। बस लिंकिंग इसकी बाकी है, जुड़ना इसको बाकी है। बाकी यहाँ पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है एक एसएसपी का, सब कंप्लीट नज़र आ रहा है। तो एक छोटी सी झलक थी एसएसपी की। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा।